Hello guys, welcome back to VJ VLOGSS. So friends, title और थंबनेल देख के आप समझ गए होंगे कि आज का जो वीडियो होने वाला है वो होने वाला है कि Anti-theft Device Immobilizer, जो कि एक सिक्योरिटी feature आता है आजकल की गाड़ियों के साथ, तो उसके बारे में मैं आपको थोड़ी बहुत जानकारी आज देने वाला हूँ। ये वीडियो ज़रा बड़ा नहीं होगा, दो या तीन मिनट का वीडियो होगा, तो वीडियो को पूरा देखिए। तो शुरुआत करते हैं कि Anti-theft Device Immobilizer क्या है और इसको आप कैसे पहचान सकते हैं कि आपकी गाड़ी में ये feature है या नहीं है। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। फ्रेंड्स, गाड़ी के स्पीडोमीटर में आपको एक ब्लिंकिंग रेड कलर की लाइट या साइन दिख रहा है। ये जो है गाड़ी आधी दिखाई गई है, प्लस उसमें एक लॉक दिखाया गया है, यानी कि जिस गाड़ी में ये साइन चमकता हुआ दिखता है उस गाड़ी में Anti-theft Device Immobilizer जो feature है वो feature होता है। तो फ्रेंड्स, ये feature काम कैसे करता है इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। सो फ्रेंड्स, ये एक एडवांस सिक्योरिटी feature होता है। मान लीजिए कि कोई व्यक्ति आपकी गाड़ी में छेड़छाड़ करता है, किसी दूसरी की से इसके इग्निशन को ऑन करने की कोशिश करता है, तो उस समय जो ये Anti-theft Device Immobilizer है ये आपकी गाड़ी को सिक्योर करता है और गाड़ी को स्टार्ट नहीं होने देता है। तो इसकी फंक्शनिंग के बारे में जानते हैं कि ये कैसे काम करता है। तो उसके लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो इसकी की होती है, जो हमको गाड़ी के साथ की मिलती है, इस की को हम इंसर्ट करते हैं। ये देखिए, मैंने की इंसर्ट की तो अभी भी ये साइन ब्लिंक करेगा। एक बार इसको मैं घुमाता हूँ, ये मैंने की घुमाई, देखिए अभी भी ये जो है कि ब्लिंक कर रहा है, इसका मतलब अभी भी इसने गाड़ी को लॉक किया हुआ है। लेकिन जैसे ही मैं इसके एसेसरी वाले पार्ट में जाता हूँ, देखिए ये देखिए अब वो साइन हट जाएगा और गाड़ी के जो और साइन होते हैं वो साइन आपको दिखाएगा इसमें। तो अब वो साइन कैसे हटा उस पर थोड़ा सा बात कर लेते हैं। मान लीजिए कि इस की की जगह पे, जो कि मैंने यहाँ पे इंसर्ट की हुई है, इसकी जगह पे कोई व्यक्ति दूसरी की इंसर्ट करने की कोशिश करता तो ये साइन नहीं हटता और गाड़ी आपकी लॉक ही रहती। तो जो एक की होती है, इसके इस की में लगी रहती है एक क्रॉसपॉन्डर चिप। जो क्रॉसपॉन्डर चिप होती है इसमें रहता है इलेक्ट्रॉनिक आइडेंटिफिकेशन प्रोग्राम्ड कोड। जब तक ये Immobilizer जो गाड़ी में लगा होता है, जो सिस्टम लगा होता है, इस कोड को नहीं पहचानता, वो गाड़ी को आपकी स्टार्ट नहीं करेगा। मीन्स टोटली जब हम ये की इंसर्ट करते हैं तो इसमें चार प्रकार से फंक्शनिंग होती है, मैं आपको बताता हूँ। इसमें जो पहला जो मुख्य पार्ट होता है वो होती है इसकी की, इसमें लगी होती है, मैंने आपको बताया था कि क्रॉसपॉन्डर चिप, और उसमें होते हैं इलेक्ट्रॉनिक आइडेंटिफिकेशन कोड। अब जब हम ये की इंसर्ट करते हैं, जो इसमें Immobilizer सिस्टम लगा है वो उन कोड्स को पहचानता है। उन कोड्स को पहचानने के बाद मीन्स तो दूसरी जो भूमिका हो गई वो Immobilizer की हो गई। तो क्रॉसपॉन्डर चिप में जो कोड होता है उसको Immobilizer पहचानता है। Immobilizer जब इसको पहचानता है तो वो E C U, engine control unit, यानी कि तीसरा महत्वपूर्ण पार्ट होता है गाड़ी स्टार्ट करने में, इंजन कंट्रोल यूनिट। तो इंजन कंट्रोल यूनिट को मैसेज भेजता है, देन गाड़ी का फ्यूल पंप जो है कि वो स्टार्ट होता है। आप जब गाड़ी स्टार्ट करते हैं, जब हम इस की को देखें, जैसे अभी बंद है, अब मैं जब इसको स्टार्ट करूँगा तो एक हल्की सी आवाज़ आती है, आप नोटिस कीजिएगा।
ये देखिए, शायद आपने ये आवाज़ सुनी होगी। ये आवाज़ होती है फ्यूल पंप की, क्योंकि फ्यूल पंप जो होता है वो चालू होता है। तो गाड़ी का जो स्टार्ट होना होता है वो चार चीज़ों पर डिपेंड करता है, यदि आपकी गाड़ी पर यह सिक्योरिटी feature लगा हुआ है। तो यही छोटी सी जानकारी मैं आपको देना चाह रहा था। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अपने चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। तो मिलता हूँ बहुत ही जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Till then bye bye.